हालो दोस्तों स्वागत है आपको हमारी यूट्यूब चैनल अपना सपना में दोस्तों मैं हमेशा ही तरह उपस्तित हूँ आपके सपनों का लेके लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारी YouTube चैनल अपना सपना में नए हैं तो हमारी YouTube चैनल अपना सपना को सब्सक्राइब कर लें और साथी बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले सपनों का मतलब पता चल सके तो दोस्तों आज हम सपने के विशे में बात करेंगे कि अगर आप अपने सपने में देखते हैं कि टटी जो पेखाना जो लेटरिंग होती है वो आपके सरीर में कहीं लगी हुई है या आप दूसरों के किसी के सरीर में अगर आप टटी पेखाना मल जो किसी के सरीर में लगे हुए देखते हैं अपने सपने में तो यह सपना आपके आने वाले जीवोन में क्या प्रभव डालता है क्योंकि दोस्तों सोने के बाद हम कई प्रकार के सपने देखते हैं और सुबह उठने के बाद उसी सपने के बार में व्याख्या करते हैं उस सपने के बार में सोचते हैं कि आखिर जो सपने आते हैं क्यों आते हैं और इन सपने का मतलब होता है तो दोस्तों सपने को लेकर स्वापन सास्तर का मानना होता है कि जो भी सपने में रात को सोने के बाद देखते हैं वैस अपने हमारी भूत काल की घटी घटनाएं और बविस्ते में होने वाली घटनाए या एक सूब और एक अच्छा स्वापन माना गिया है माना जाता है कि आप सपने में पेखाना अपने सरीर पे लगे वे देखते हैं तो आने वाले समय में आने वाले जीवन में आपको बहुत अधिक मात्रा में धन की प्राप्ती होगी बहुत अधिक मात्रा में धन की लाव होगी आने वाले समय में तो दोस्तों कुल मिला के सपने में पेखाना सरीर पे लगा हुआ देखना या एक सूब और बहदी अच्छा स्वाप्न माना गिया है वो इस वह अपने सास्तर कहता है कि जब भी आपो ऐसे अच्छे और सूपस्वापने दिखाए दे तो ऐसे सपने किसी को बताना नहीं चाहिए किसी की सामने वेक्त नहीं करनी चाहिए ऐसा करने से सपने पूरे होने की संभावने कम हो जाती है तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि दी गई जानकरी आपो पसंद आई होगी धन्यवाद दोस्तों